हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर याद दिलाना चाहूँगा, फर्स्ट टाइम अगर किसी ने विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। अगर आप चाहो तो FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे बात होने वाली केवल एक स्टॉक के बारे में जिसका नाम है रिलायंस इंडस्ट्री। यस दोस्तों, रिलायंस की अगर मैं बात करूँ, पहले वीडियो की शुरुआत में डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, यस ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में है, बहुत ही पुराने समय से मैं इसको यहाँ पे होल्ड कर रहा हूँ, राइट। इन द केस अगर आपको लगता है कोई बायस चीज़ें चल रही है तो आप लोग इग्नोर कर सकते हो। सो दोस्तों, रिलायंस से रिलेटेड एक बहुत बड़ी अगर हम लोग खबर की बात करें एंड ये जो खबर है दोस्तों, इवन दो ये स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में बहुत बड़ी नेगेटिव खबर है, यस हम लोग यहाँ पे ऐसा बोल सकते हैं। अभी बाजार कैसे रिएक्ट करेगा वो तो हम लोगों को जब मार्केट ओपन होगा तब देखना यहाँ पे पड़ने वाला है, बट यहाँ पे जो खबर है वो डेफिनेटली डेफिनेटली नेगेटिव खबर है। सो एग्जैक्टली खबर क्या है उसके ऊपर अभी हम लोग आ जाते हैं एंड रिलायंस ने इससे रिलेटेड क्या अपडेट सामने लाया है वो भी हम लोग को यहाँ पे देखना है। सो एग्जैक्टली खबर किससे रिलेटेड है? सो दोस्तों, यहाँ पे खबर है रिलायंस का जो स्मार्टफोन यहाँ पे आने वाला था, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है रिलायंस लॉन्च, लॉन्च करने वाला था मोस्ट अफोर्डेबल स्मार्टफोन। जॉइंटली किसके साथ ये डेवलप करने वाले थे? Google के साथ, राइट। ये पुरानी न्यूज़ है, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, ये अपडेट मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, बट ये जो स्मार्टफोन है ना वो कब लॉन्च होने वाला था पता है आपको? यस, आज ही के दिन दोस्तों, आप देख सकते हैं ऑन गणेश चतुर्थी। आज गणेश चतुर्थी है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है। एंड आज ही के दिन, आज का जो शुभ दिन है उसी के दिन यहाँ पे रिलायंस क्या करने वाला था, अपना स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला था। तो क्या हो गया? तो दोस्तों स्मार्टफोन आज के दिन लॉन्च नहीं हुआ, वो प्रोग्राम डिले होने वाला है। यस, एंड उसके पीछे का कारण क्या है वो भी रिलायंस ने यहाँ पे सामने रखा हुआ है। सो डेफिनेटली जैसे मैंने शुरुआत में कहा, ये स्टॉक है मेरे पास पोर्टफोलियो में है, but still yes it's a big negative news. और यही न्यूज़ हम लोग कह सकते हैं बाजार में रिलायंस के शेयर को यहाँ पे वापस मतलब एक एक्सक्यूज़ मिल जाता है, क्या कर सकते हैं, प्रेशराइज यहाँ पे कर सकते हैं। ऑलरेडी फ्यूचर रिटेल की तो बात चल ही रही थी, सऊदी अरामको की भी अभी तक अनसर्टेनिटी चल ही रही थी, जियो बाकी था, जियो से रिलेटेड स्मार्टफोन, चलो वो भी अभी न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। तो एग्जैक्टली न्यूज़ के ऊपर अभी हम लोग थोड़ा सा डिटेलिंग में यहाँ पे पढ़ लेते हैं तो हम लोग को सारा खबर यहाँ पे पता चल जाएगा। सो दोस्तों, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इसके पीछे का कारण क्या है वो भी हम लोग देखेंगे। Reliance Google big plan for the India's smart, uh, smartphone market की अगर हम लोग बात करें, क्या हो गया, डिले हो गया। हाँ यस, आज के दिन का ये अपडेट यहाँ पे सामने आ रहा है। रिलायंस जो यहाँ पे प्लान कर रहे थे, दोनों कंपनी, रिलायंस नहीं बोलना चाहिए, रिलायंस एंड Google दोनों की ये जो पार्टनरशिप थी, ultra cheap four G smartphones यहाँ पे अफोर्डेबल प्राइस में यहाँ पे अवेलेबल कराएगा। एंड आप सभी लोगों को पता है, अ, रिलायंस का जो डेवलपमेंट था उसी से रिलेटेड था, मतलब सब कुछ इंटरलिंक करने का उनका प्लान यहाँ पे चल रहा था। सो स्मार्टफोन की तो रिक्वायरमेंट ज़रूर थी, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, सब कुछ इसमें अवेलेबल था, इंटरनेट सर्विसेज से लेके हर कोई चीज़ यहाँ पे अवेलेबल थी। एंड टुडे टेंथ सितंबर को ये सारी चीज़ें यहाँ पे होने वाली थी। बट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप लोग देख सकते हो कि जो यहाँ पे टाइमिंग डिसाइड किया गया था साढ़े बारह बजे की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे फ़ोन लॉन्च होने के बजाय यहाँ पे एक अपडेट सामने आ गया लास्ट मिनट पे, एंड वो भी कौन सा अपडेट, पोस्टपोनमेंट का। यस, फ़ोन जो यहाँ पे अनवील होने वाला था पोस्टपोन यहाँ पे होने वाला है। कारण क्या है इसके पीछे का? तो दोस्तों कारण वही है जिसके चलते टाटा मोटर परेशान है, जिसके चलते और भी बाकी ऑटो कंपनीज परेशान है, जिसके चलते बाकी स्मार्टफोन वाली भी कंपनियां परेशान है, ग्लोबल सेमीकंडक्टर के शॉर्टेजेस। यस दोस्तों, ग्लोबल सेमीकंडक्टर के शॉर्टेजेस से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पे चल रहा है, कार्स में भी चल रहा है, टेलीविजन्स की बात करें एंड स्मार्टफोन वाली कंपनियाँ भी परेशान हो चुकी है एंड इसी के चलते रिलायंस को भी अपना प्लान यहाँ पे डिले करना पड़ रहा है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं ये ग्लोबली इशू है, एक्सटर्नल इशू है, कोई इंटरनल नहीं है, क्योंकि जो चीप शॉर्टेजेस है वो सिर्फ इन्हीं का प्रॉब्लम नहीं है। अभी मैं बात कर रहा हूँ स्मार्टफोन का, अभी स्मार्टफोन से रिलेटेड अगर मैं इंडियन मार्केट की बात करूँ तो एक ही कंपनी मेरे सामने में फटक से आ जाती है, वो है डिक्सन टेक्नोलॉजी। सो क्या डिक्सन टेक्नोलॉजी भी इस चीज़ से परेशान है? तो यस दोस्तों, डिक्सन टेक्नोलॉजी भी इस चीज़ से परेशान है। आप देख सकते हो उनके जो सी एफ ओ है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो उनके जो सी एफ ओ है मिस्टर सौरभ गुप्ता, उन्होंने भी सेम वही बताया कि सेमीकंडक्टर का जो शॉर्टेजेस है उसका इम्पैक्ट ज़रूर डिक्सन के ऊपर भी यहाँ पे ज-, पूरे दुनिया की जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स की अगर हम लोग बात करें इससे जुड़े हुई कंपनीज है तो उनको तो ज़रूर यहाँ पे प्रॉब्लम होने ही वाला है। एंड सबसे बुरी बात क्या है पता है दोस्तों आपको, फेस्टिवल वाले सीजन स्टार्ट हो चुके हैं, डिमांड बढ़ती जा रही है एंड डिमांड के अपोजिट जो सप्लाई प्रोवाइड करनी चाहिए वो सेमीकंडक्टर के कारण नहीं हो पा रही है। डिमांड है हज़ार की एंड यहाँ पे अवेलेबल है यूनिट्स फॉर एग्जांपल 400-500, तो बाकी चार पाँच सौ छः सौ का जो नुकसान यहाँ पे होने वाला है इन कंपनीज को, यहाँ पे सिर्फ इन कंपनीज मतलब जितने भी कंपनीज है जो इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड टेलीविजन हो, स्मार्टफोन हो या फिर ऑटोमोबाइल भी कंपनीज की अगर हम लोग बात करें ऑटो सेक्टर्स की, तो उनको भी ये सारी चीज़ें यहाँ पे झेलनी पड़ने वाली है। सो डेफिनेटली ऑब्वियसली हम लोग कह सकते हैं ये जो खबर है या यहाँ पे ज़रूर रिलायंस इंडस्ट्री के लिए भी बहुत बड़ी नेगेटिव खबर है। आज के दिन इंतज़ार हो रहा था कि स्मार्टफोन आएगा, बट ऐसा कोई भी लॉन्च यहाँ पे नहीं हुआ है। साढ़े बारह बजे हम लोगों ने यहाँ पे इससे रिलेटेड अनाउंसमेंट यहाँ पे सुबह यहाँ पे देख ली है। सो दोस्तों अभी यहाँ पे नेक्स्ट एक और सवाल सामने आता है। ये जो अभी आज का दिन था टेंथ सितंबर, राइट, गणेश चतुर्थी का दिन था, आज के दिन यहाँ पे लॉन्च होने वाला था, नहीं हुआ, ठीक है। ऐसी बात नहीं कि प्रोजेक्ट कैंसिल होने वाला है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, कभी ना कभी तो लॉन्च होगा। तो नेक्स्ट तारीख क्या है, क्या पॉसिबिलिटी है, उससे रिलेटेड अभी यहाँ पे क्या बात चल रही है, तो चलिए वो भी एक बार यहाँ पे देख लेते हैं। तो हम लोग थोड़ा सा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो भी काम चल रहा है कंपनी का वर्क इन प्रोग्रेस है वो तो चल चलेगा ही, कंपनी बोलेगी ही। सो सब कुछ यहाँ पे चल रहा है। तो यहाँ पे वो बता रहे हैं कि शायद से यहाँ पे अभी जो नेक्स्ट उनका जो टारगेट है लॉन्चिंग की अगर हम लोग बात करें वो है दिवाली फेस्टिवल सीजन नवंबर। अभी चल रहा है सितंबर, उसके बाद अक्टूबर, नवंबर, ज़्यादा दूर नहीं है, दो ढाई महीना हम लोग ऐसा बोल सकते हैं। But yes, Diwali festival season ये यहाँ पे टारगेट कर सकते हैं। एंड उन्होंने ये भी बताया ऐसा क्यों, क्योंकि आप सब लोग पता है फेस्टिवल के सीज़न, दिवाली की सीज़न की अगर हम लोग बात करें, जो पुराने फ़ोन्स है उसको फेंक कर यहाँ पे नए फ़ोन्स लिए जाते हैं, या फिर किसी को नए फ़ोन गिफ्ट भी देना है तो उस सीज़न में भी दिए जाते हैं। सो इसीलिए दिवाली फेस्टिवल का सीज़न यहाँ पे वो पिक करने की कोशिश यहाँ पे कर सकते हैं। सो डेफिनेटली इस न्यूज़ के ऊपर भी आप चाहो तो यहाँ पे फोकस रख सकते हैं। देखिए इसमें कुछ मॉडिफिकेशंस भी हो सकते हैं। सो, यहाँ पे ये जो फिलहाल की सिचुएशन को अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो रिलायंस एंड GOOGLE भी यही बता रहे हैं कि अभी की सिचुएशन ऑब्वियसली यहाँ पे शॉर्टेजेस तो देखने को मिल रहा है, बट जितना ये एडिशनल टाइम हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, मतलब फ्यूचर में अगर हम लोग बात करें तो सब कुछ नॉर्मल यहाँ पे हो सकता है। एंड जो शॉर्टेजेस हम लोग को देखने को मिल रहे हैं वो यहाँ पे क्या हो सकते हैं, कम होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। जॉइंट स्टेटमेंट यहाँ पे जियो ने एंड GOOGLE ने यहाँ पे मतलब रिलीज में यहाँ पे बोल दिया है। सो दोस्तों डेफिनेटली जो न्यूज़ इंपॉर्टेंट थी वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रखी है। जैसे मैंने वापस कह रहा हूँ, मेरा कोई मकसद ये नहीं कि आप लोगों को डीमोटिवेट करूँ। पहले मैंने बता दिया था यस ये मेरे पोर्टफोलियो में भी है, बट यस ये सच्चाई है कि यहाँ पे ये खबर नेगेटिव है। एंड ये और भी नेगेटिव क्यों रोल प्ले करेगी, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि रिलायंस का मेन अभी तीन बिजनेस है, एक ओ टू सी बिजनेस देखने को मिल रहा है, एक जियो का बिजनेस है, राइट, एंड एक रिटेल का बिजनेस। जैसे मैंने शुरुआत में कहा ये तो ऑलरेडी ये जो दो है इससे रिलेटेड कोई ना कोई अनसर्टेनिटी चालू थी, सिर्फ जियो बाकी था, मतलब स्मार्टफोन की बात करें तो ये देखिए ये भी इसके साथ अभी क्या हो गया, अटैच हो गया। तो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि जियो का जो स्मार्टफोन वो आने वाला था वो भी अभी हम लोग को डिले होते देखने को मिलने वाला है। तो बाजार को क्या मिल जाता है, एक रीज़न मिल जाता है, एक्सक्यूज़ मिल जाता है। इसके चलते यहाँ पे क्या हो सकती है, गिरावट भी यहाँ पे हो सकती है। अगेन कह रहा हूँ, इसके चलते अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो आपको कोई पैनिक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कंपनी कोई बर्बाद नहीं हो रही, कोई खत्म नहीं हो रही है। जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि गिरावट के पीछे की वजह क्या है वो हमें समझना है, एंड गिरावट के पीछे की वजह है सेमीकंडक्टर के जो शॉर्टेजेस है, चिप के शॉर्टेजेस है, उसके कारण ये गिरावट यहाँ पे हो सकती है। अगेन कह रहा हूँ, ये कोई कंपनी का रिलायंस का इंटरनल इशू नहीं है। डिक्सन टेक्नोलॉजी भी सेम सिचुएशन फेस कर रही है, टाटा मोटर उसी के साथ साथ अगर हम लोग जितने भी इलेक्ट्रिक से जुड़े हुए जितने भी ये जो कंपोनेंट्स वाली जो कंपनियां हैं वो सारी कंपनियां यहाँ पे क्या कर रही है, इस सिचुएशन को यहाँ पे फेस कर रही है। सो डेफिनेटली ये कौन सा इशू है, ये एक्सटर्नल इशू है, एंड एक्सटर्नल इशू का इम्पैक्ट जो होता है वो डेफिनेटली क्या होता है, एक टेम्पररी एक टाइम तक होता है। सो इससे हम लोगों ने कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। हाँ, अगर इंटरनली होता तो डेफिनेटली हम लोगों ने चिंता करने की ज़रूरत होती है। सो रिलायंस इंडस्ट्री इसके चलते नेगेटिवली तो रिएक्ट ज़रूर करना चाहिए। अभी देखना पड़ेगा कि मंडे के दिन यहाँ पे बाजार रिलायंस इंडस्ट्री के शेयर को किस तरीके से यहाँ पे रिएक्ट करता है, क्योंकि न्यूज़ तो नेगेटिव है, हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं कोई सेलिब्रेटन, सेलिब्रेट करने वाली तो न्यूज़ तो बिल्कुल भी नहीं है। सो देख लेंगे यहाँ पे बाजार रिलायंस इंडस्ट्री को किस तरीके से ट्रीट यहाँ पे करने वाला है। सो आशा करता हूँ आप लोगों को ये अपडेट मिला होगा। अगर आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।